दोस्तों, कैसा होता अगर दो एक्शन किंग यानी मिथुन चक्रवर्ती और sunny deol और रोमांस क्वीन REENA ROY अगर एक साथ किसी मूवी में दिखाई देते। जी हाँ फ्रेंड्स, भले ही ये बात आपको हजम ना हो रही हो मगर ऐसा हुआ था, जबकि इन तीनों मेगा स्टार को किसी एक फिल्म में एक साथ कास्ट किया गया था। तो चलिए जानते हैं कि आफ्टर ऑल ये मूवी कौन सी थी और इस मूवी का क्या हुआ। जैसा कि गाइस आप जानते ही हैं कि bollywood की दुनिया में मिथुन और sunny deol दोनों का ही अपना एक अलग जलवा है, मगर बाय बैड लक ऑडियंस को कभी भी इन दोनों को एक साथ सिल्वर स्क्रीन पर देखने का मौका नहीं मिल पाया। किसी तरह इन दोनों को साथ में लाने की एक डायरेक्टर ने कोशिश भी की मगर उसकी वह कोशिश कामयाब न हो सकी। और तो और मिथुन और सनी के आइकॉनिक पेयर के साथ ही साथ इस फिल्म में हमें एक और नेवर सीन पेयरिंग देखने को मिल जाती, वो थी अपने जमाने की बेहद हॉट एंड खूबसूरत actress REENA ROY की मौजूदगी। हालांकि comparing to mithun and Sunny, REENA ROY थोड़ी आउटडेटेड तो जरूर लगती, मगर फिल्म में रीना का रोल उनकी एज के हिसाब से ही रखा गया था और इन तीनों के एक साथ होने पर मूवी बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग होने वाली थी। तो दोस्तों, ये मूवी थी 1995 में रिलीज होने वाली फिल्म jallaad. जी हाँ फ्रेंड्स, जब ये फिल्म शुरू हुई थी तो इसमें mithun chakraborty के साथ दूसरे हीरो के रूप में sunny deol थे। फिल्म में सनी को विलेन बने मिथुन के कमांडो बॉडीगार्ड का रोल निभाने के लिए साइन किया गया था, जो बाद में विलेन से बदला लेने के लिए हीरो मिथुन से हाथ मिलाता है। लेकिन सनी को लगा कि दो दो मिथुन के होते हुए शायद उनके रोल के लिए मूवी में ज्यादा गुंजाइश नहीं थी, सो इस वजह से वो मूवी से बाहर चले गए। वैसे अकॉर्डिंग टू my view यहाँ पे सन्नी का ये सोचना बिल्कुल सही था, because ये मूवी पूरी तरह से मिथुन की ही थी। और इसके अलावा प्रतिभा सिन्हा को इस फिल्म में sunny deol के अपोजिट साइन किया गया था और फिर सनी के साथ उनकी हीरोइन प्रतिभा सिन्हा का रोल भी खत्म कर दिया गया। और अब रही बात REENA ROY की, तो अमावस यानी विलेन मिथुन की पत्नी के रोल के लिए मौसमी चटर्जी की जगह REENA ROY को लिया गया था, लेकिन REENA ROY पर्दे पर मरना नहीं चाहती थी, उन्होंने भी मूवी से निकलना ही बेहतर समझा। इसके अलावा इस मूवी में मधु, रंभा, कादर खान, शक्ति कपूर, प्रेम चोपड़ा, पुनीत इस्सर और टीकू तलसानिया आदि कलाकार थे। इस मूवी में mithun chakraborty का डबल रोल था, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। हमेशा हीरो का रोल करने वाले मिथुन ने विलेन के रोल में bollywood के सारे विलेन्स को हैरान कर दिया था।
मिथुन का इस फिल्म में अपनी जबरदस्त परफॉर्मेंस के लिए उनके हिस्से में कई सारे अवार्ड्स आए थे। उस वक्त के दो दो प्रतिष्ठित अवार्ड फंक्शंस में इस रोल के लिए मिथुन को best performance in negative role के अवार्ड मिले थे। उनको इस फिल्म के लिए फिल्म फेयर अवार्ड्स भी मिला और स्क्रीन अवार्ड्स भी मिला। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर भी अच्छी चली। यूं ही कोई मूवी फिल्म फेयर में नहीं जाती। उनके साथ इस मूवी में हीरोइन के तौर पर थी दिव्या भारती की लुकलाइक रंभा और डायरेक्टर थे टीएलवी प्रसाद। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है कि ये मूवी जैसे आई थी वैसे ज्यादा अच्छी थी या फिर जैसे पहले कास्ट की गई थी उस तरह से बनती तो ज्यादा अच्छी होती? हो सके तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। bollywood की इसी तरह की मसालेदार खबरों के लिए हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।